और भक्ति में अनुकूल चीजों में सबसे अत्यंत महत्वपूर्ण चीज है एकादशी के व्रत का पालन करना। प्रत्येक महीने में दो पक्ष होते हैं, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष, और प्रत्येक पक्ष में एक एक एकादशी आती है। इस प्रकार हर महीने दो एकादशी आती है। इसी कड़ी में चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम है Kamda ekadashi. ये एकादशी भगवान श्री विष्णु का उत्तम व्रत माना जाता है। ये मनोनुकूल फल देने वाली होने के कारण इसे फलदा एकादशी कहते हैं। क्योंकि ये सारी कामनाएं पूर्ण करती है, इसलिए इसे Kamda ekadashi भी कहा जाता है। तो एक बार धर्मराज युधिष्ठिर इस एकादशी की महिमा भगवान श्री कृष्ण से पूछते हैं। भगवान उत्तर में कहते हैं कि यही प्रश्न एक समय राजा दिलीप ने उनके गुरु वशिष्ठ मुनि से पूछा था। श्री कृष्ण आगे बताते हैं कि प्राचीन काल में रत्नपुर नामक एक राज्य था, जहां के राजा का नाम था पुंडरिक। ये एक बहुत ही यशस्वी और अनेक ऐश्वर्यों से युक्त राजा था। इसके महल में अक्सर कई गंधर्व और अप्सराएं संगीत कार्यक्रम प्रस्तुत करती थी। इसी राज्य में ललित और ललिता नामक पति पत्नी निवास करते थे। वे दोनों एक दूसरे से इतना प्रेम करते थे कि एक दूसरे से अलग होकर वे अत्यंत व्याकुल हो जाते थे। एक बार ऐसे ही संगीत कार्यक्रम में ललित मधुर गीत प्रस्तुत कर रहा था। उस दिन किसी कारणवश उसकी पत्नी ललिता वहां उपस्थित नहीं थी। कार्यक्रम के दौरान ललित को ललिता का ध्यान आ गया और वो विचलित होकर उसका सुर भंग हो गया। एक बहुत ही जहरीला नाग ललित के संगीत को ध्यानपूर्वक सुन रहा था और उसने राजा पुंडरीक को जाकर बता दिया कि ललित ने अपनी पत्नी का स्मरण करते हुए।